दुर्ग जिले में मंगलवार देर रात एक गार्ड की धारदार हथियार से हमला कर हत्या कर दी गई थी, जिसकी गुत्थी को अब पुलिस ने सुलझा लिया है। पुलिस ने हत्या के आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल 24 नवंबर को मोहन नगर थाना अंतर्गत निर्माणाधीन अस्पताल के पास चौकीदार की निर्मम हत्या का खुलासा पुलिस ने आज कर दिया है। दुर्ग एएसपी संजय ध्रुव ने बताया कि 24 तारीख को पुलिस को सूचना मिली कि निर्माणाधीन अस्पताल के पास रक्त रंजित हालत में वहां के चौकीदार का शव पड़ा हुआ है, जिसकी सूचना पर पुलिस की तमाम टीम घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की जांच में जुट गई थी। 25 तारीख को पुलिस को घटनास्थल के आसपास लगे सीसीटीवी कैमरे में एक संदिग्ध नजर आया, जिसे पुलिस ने हिरासत में लेकर कड़ाई से पूछताछ की, जिस पर आरोपी कुंवर सिंह ने हत्या की वारदात को कबूल करते हुए बताया कि 24 तारीख को मृतक और आरोपी में वायर में प्लग लगाने के नाम पर विवाद हुआ था, लेकिन मृतक द्वारा लगातार गाली गलौज करने से आरोपी कुंवर सिंह अपना आपा खो दिया और पास रखे लोहे के हथौड़ी और एक धारदार चाकू कंक्रीट के पत्थर से मारकर घटनास्थल से फरार हो गया था। सीसीटीवी कैमरे के आधार पर पुलिस ने आरोपी को पकड़ा है। इस मामले में पुलिस ने 302 के तहत मामला दर्ज कर आरोपी को जेल भेजने की तैयारी कर रहे हैं। Bureau report, Khatpat news.